तो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम polity के 36 क्वेश्चन देखेंगे और हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है? तो जो अपर हाउस होता है वो होता है राज्यसभा और जो लोअर हाउस होता है वो होता है विधानसभा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राज्यसभा। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा को स्थायी सदन कहते हैं क्योंकि सभी सदस्य आजीवन सदस्य होते हैं या इसे विघटित नहीं किया जा सकता। क्यों? तो क्योंकि स्थायी सदन इसको कहा जाता है राज्यसभा को, और वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसको विघटित नहीं किया जा सकता है, तो इसलिए इसको स्थायी सदन कहा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो राज्यसभा में जो सीटों की संख्या है वो अधिकतम होती है 250, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 250। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के लिए उपराष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो राज्यसभा के लिए जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं, ये पहले 12 सदस्य मनोनीत किए जाते थे राज्यसभा के लिए उपराष्ट्रपति के द्वारा, लेकिन अब ये रूल नहीं है।
इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि राज्यसभा में प्रतिनिधित्व तत्व कौन सा होता है? तो राज्यसभा में प्रतिनिधित्व तत्व पूछ रहा है राज्यों का या संघ शासित क्षेत्र का या उपयुक्त दोनों का। तो इसमें राज्यों का भी प्रतिनिधित्व होता है और संघ शासित जो क्षेत्र होते हैं यूनियन टेरिटरीज, उनका भी प्रतिनिधित्व होता है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा उपयुक्त दोनों का। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस संघ शासित क्षेत्र में विधानसभा ही नहीं होती उनके प्रतिनिधि किस प्रकार चुने जाते हैं? तो जिस संघ शासित क्षेत्र में विधानसभा नहीं होती है उनके जो प्रतिनिधि होती है वो विशेष निर्वाचक मंडल द्वारा चुने जाते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विशेष निर्वाचक मंडल के द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के लिए प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधित्व का निर्वाचन कौन करता है? तो राज्यसभा के लिए जो प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधित्व होते हैं उनका निर्वाचन जो है वो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य रहते हैं वो करते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा में राज्य का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है? राज्य के क्षेत्रफल पर या राज्य की जनसंख्या पर? तो राज्यसभा में जो राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं वो निर्भर करता है राज्य की जनसंख्या के ऊपर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राज्य की जनसंख्या के ऊपर। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है? तो राज्यसभा में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या जो है सर्वाधिक है तो वो है उत्तर प्रदेश की। इसके बाद अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में राज्यसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए कुल 31 सदस्य चुने जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों के युवाओं में से किसको राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला है? तो जो भी राज्य दिए हुए हैं उसमें आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश जो है, इन दोनों राज्यों में राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला हुआ है। तो आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों को राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला हुआ है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से किसे राज्यसभा में समान प्रतिनिधित्व मिला है? तो ये अभी हमने देखा राज्यसभा में जो समान प्रतिनिधित्व है ये मध्य प्रदेश और गुजरात में भी सेम है और आंध्र प्रदेश में भी सेम है। तो ये इसका उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश तथा गुजरात। इसके बाद अगला प्रश्न है, बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो बिहार में जो है राज्यसभा की 16 सीटें हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 16।
इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि के आधार पर राज्यों का सही अवरोही क्रम लिखना है। तो सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि जो हैं ये उत्तर प्रदेश में है, फिर महाराष्ट्र में है और फिर तमिलनाडु में है। तो इसका सही अवरोही क्रम जो हो जाएगा असेंडिंग ऑर्डर, वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के चुनाव हेतु एक अभ्यर्थी की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा के चुनाव अगर आपको लड़ना है, चुनाव में आपको खड़ा होना है, तो आपकी कम से कम जो आयु है वो तीस वर्ष होनी चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्यों के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो ये तीस वर्ष होती है। इसके बाद राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इनका कार्यकाल छः वर्षों का होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्य के कितने वक्त के लिए चुने जाते हैं? तो छः वर्षों के लिए चुने जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक कितने वर्ष के पश्चात से नामित होते हैं तथा एक एक तिहाई सदस्य उनका स्थान ले लेते हैं। तो हर दो वर्ष के अंदर आ, क्या होता है कि एक तिहाई जो सदस्य रहते हैं वो नॉमिनित हो जाते हैं, मतलब हट जाते हैं और और उसके बाद एक तिहाई जो सदस्य हैं उनका स्थान ले लेते हैं हर दो वर्ष के अंदर। इसके बाद अगला प्रश्न है, क्या राष्ट्रपति लोकसभा की भांति राज्यसभा को भंग कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है ये लोकसभा की भांति राज्यसभा को भंग नहीं कर सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नहीं। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, क्या राज्यसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन एक साथ होता है? तो इनका निर्वाचन एक साथ नहीं होता है, हर दो साल में होता है, तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा नहीं, इन सभी सदस्यों का निर्वाचन एक साथ नहीं होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, लोकसभा की भांति राज्यसभा कभी भूल नहीं होती, भंग नहीं होती, क्योंकि हर प्रत्येक वर्ष बाद उन उसमें एक तिहाई सदस्यों की सदस्यता समाप्त हो जाती है हर हर दो वर्ष बाद। तो प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई जो सदस्य रहते हैं राज्यसभा के, वो उनकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही रहे, सही नहीं है? तो राज्यसभा में इसमें कथन है, राज्यसभा निरंतरता का प्रतीक है और राज्यसभा के दो तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष की समाप्ति पर पद मुक्त हो जाते हैं। तो जो इसका जो पहला कथन है कि राज्यसभा जो है निरंतरता का प्रतीक है, तो ये कथन तो सत्य है, लेकिन दो तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष बाद समाप्ति नहीं होते हैं अपने पद से, बल्कि सिर्फ एक तिहाई सदस्य जो रहते हैं वो समाप्त होते हैं। तो इसका जो दूसरा उत्तर रहेगा ये करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये सही नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न है, लोकसभा और राज्यसभा में गणपति संख्या कितनी है? तो जो कुल संख्या है ये है एक बटे दस की। तो लोकसभा और राज्यसभा में गणपति जो संख्या है ये है एक बटे दस की। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा का जो सभापति होता है वो होता है उपराष्ट्रपति। इसके बाद किस सदन अध्यक्ष उच्च सदन का सदस्य नहीं होता है? तो जो किसका सदन अध्यक्ष उच्च सदन का सदस्य नहीं होता है? तो जो भी राज्यसभा का जो सदन अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति, वो उच्च जो सदन होता है उसका उच्च सदन होता है उसका सदस्य नहीं होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति का चुनाव कौन करता है? तो राज्यसभा के जो सभापति होते हैं उसका चुनाव लोकसभा एवं राज्यसभा के सभी सदस्य करते हैं।
इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता असदस्य द्वारा की जाती है? तो जो असदस्य रहता है वो राज्यसभा का सदस्य नहीं रहता है, उस ऊपर उसकी अध्यक्षता करता है वो है राज्यसभा। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में राज्यसभा का कार्य संचालन कौन करता है? तो राज्यसभा के जब सभापति नहीं रहते हैं, वो अनुपस्थित रहते हैं, तो राज्यसभा का कार्य जो रहता है वो उपसभापति जी संचालित करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन कौन करता है? तो राज्यसभा के जो उपसभापति होते हैं उनका निर्वाचन राज्यसभा के सदस्य ही करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्यों द्वारा संयुक्त रूप से चुना जाता है या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है? तो राज्यसभा का जो सभापति होता है वो लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य द्वारा संयुक्त रूप से चुना जाता है। क्या राज्यसभा का सभापति सदन के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कर सकता है? तो इसका उत्तर है नहीं, क्योंकि राज्यसभा का जो सभापति है ये सदन के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं कर सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव की अधिसूचना कौन जारी करता है? तो निर्वाचन आयोग जो है ये सभी प्रकार के चुनाव की अधिसूचना जारी करता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा निर्वाचन आयोग। इसके बाद अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो जो स्वतंत्र भारत के पहले राज्यसभा के जो प्रथम सभापति थे उनका नाम था डॉक्टर एस राधाकृष्णन, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन। इसके बाद अगला प्रश्न है, राज्यसभा के <clears throat> संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो इसके आधे सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं या इसके एक तिहाई सदस्य दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इसके एक तिहाई सदस्य जो है वो दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। इसके बाद ये पूछ रहा है अगला प्रश्न कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सत्य पूछ रहा है, तो इसके आधे सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं या इसके एक तिहाई। तो ये सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो वो सेम ही क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी इसके एक तिहाई सदस्य दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं।